तो को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय। तो आप जानते हो कि कल है 31 जुलाई सावन की पहली एकादशी। अब इस पहली एकादशी के दिन तीन नए उपाय जो गुरुजी ने बताए थे वो ही हम आपको बता रहे हैं। सबसे पहला उपाय जो गुरुजी ने बताया रोग समाप्ति के लिए इस सावन में। आप जानते हो कि बहत्तर वर्षों बाद ये सावन आया है और बहत्तर वर्षों बाद आए इस सावन में आपका रोग मात्र केवल और केवल एक बेलपत्र से समाप्त हो सकता है। ये बेलपत्र आपको समर्पित कैसे करना है, कहाँ पर स्पर्श करना है और आपकी रजस्वला धर्म से संबंधित समस्या कैसे समाप्त हो जाएगी, एकादशी के दिन कैसे करना है ये उपाय, पूरी जानकारी आज के इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। साथ ही हम आपको आज रुद्राक्ष चक्र के बारे में बताने वाले हैं। रुद्राक्ष चक्र का वर्णन जो हाल ही की कथा में अभी गुरुजी ने किया है दो या तीन दिन पहले, नौ रुद्राक्षों से बनने वाला रुद्राक्ष चक्र जिसको आप सिद्ध कर सकते हो और यदि आपने सिद्ध कर लिया तो आपको ऐसा कोई कार्य नहीं, तो आपका ऐसा कोई कार्य नहीं जो कि पूर्ण ना हो सके। तो चलिए पहला उपाय जो कि है रोग मुक्ति के लिए, तो आपको क्या करना है, जब आप भगवान शंकर के मंदिर में जाएंगे तो मंदिर में जाकर पूजा करेंगे और एक बेलपत्र शिव जी को समर्पित करेंगे, जैसे कि आप हमेशा करते ही हैं। बेलपत्र आपने समर्पित करा। अब बेलपत्र समर्पित करने के बाद एकादशी के दिन ही करना है आपको। जब आप सुबह मंदिर जाएं तब ये उपाय करें। आपकी रजस्वला धर्म से संबंधित कोई भी समस्या हो, जब आप पूरी पूजा कर ले उसके बाद में जो आपका हाथ है उस सीधे हाथ को आपको ये जो माता अशोक सुंदरी का स्थान है इस स्थान पर रखना है। माता अशोक सुंदरी के स्थान पर स्पर्श करना है और स्पर्श करके आपका रोग, आपके दुख जो आपके शरीर में है वो माता अशोक सुंदरी को बताने हैं। इसके बाद में ये जो बेलपत्र आपने समर्पित करा था इस बेलपत्र को उठाना है और उठाकर ये जो आप स्थान देख रहे हो कौन सा, ये वाला जो स्थान है जहाँ पर शिवलिंग के चरण है और जहाँ पे शिवलिंग से जल बहकर नीचे गिर रहा होता है, इस स्थान पर आपको उस बेलपत्र को स्पर्श कराना है। बेलपत्र को स्पर्श कैसे कराना है, ये बीच वाली पत्ती होगी बेलपत्र की, ये साइड वाली दोनों पत्तियां और ये बेलपत्र की डंडी। जो बेलपत्र आपने शिवलिंग पर स्पर्श करा था उसी बेलपत्र को यहाँ पर स्पर्श कराना। पहले बीच वाली पत्ती को, बीच वाली पत्ती को आपने स्पर्श कराया। अब इसके बाद में आपको क्या करना है, जो दूसरी पत्ती है तो वो वाली पत-, बीच वाली पत्ती ऊपर हो जाएगी और जो दूसरी पत्ती वो इस प्रकार से हो जाएगी और दूसरी तीसरी पत्ती इस प्रकार से हो जाएगी। तो आपको वापस से बेलपत्र हटाना है, पहले पहली बेल पहली पत्ती को स्पर्श कराना है। इस प्रकार से जब पहली पत्ती स्पर्श हो जाए फिर इस बेलपत्र को दूर कीजिए और उसके बाद में फिर से आपको ये बेलपत्र भगवान शंकर के इसी स्थान पर लगाना है और इस प्रकार से लगाना है कि ये दोनों पत्तियाँ स्पर्श हो और नीचे वाली डंडी इस प्रकार हो। फिर इस बेलपत्र को भगवान कुंदकेश्वर महादेव के नाम से, कौन से महादेव? कुंदकेश्वर महादेव के नाम से इस बेलपत्र को आपको या तो जो शिव मंदिर है वहीं शिव मंदिर में शिव जी के सम्मुख में बैठकर चबा चबा कर खा लीजिए, या शिव जी की चौखट पर इस बेलपत्र को खा लीजिए चबा चबा कर पूरे बेलपत्र को, या आपके घर पे लाकर इस बेलपत्र को चबा चबा कर खा लीजिए। आपका रोग, आपका दुख, आपकी तकलीफ पूरी तरह से समाप्त हो जाएंगी। अगला उपाय, अगला जो उपाय है वो गुरुजी ने बताया है रुद्राक्ष चक्र का। अब ये रुद्राक्ष चक्र क्या होता है? ये रुद्राक्ष चक्र आप स्वयं घर पर भी बना सकते हैं। इसमें आपको कुल 9 रुद्राक्षों की आवश्यकता पड़ेगी, जिसमें आपको 4 मुखी रुद्राक्ष 3 चाहिए, 5 मुखी रुद्राक्ष 3 चाहिए और 6 मुखी रुद्राक्ष 3 चाहिए। तो इस प्रकार से कुल 9 मुखी रुद्राक्षों की आपको आवश्यकता पड़ने वाली है। अब आप पूछोगे, क्या पूछोगे कि भैया इन रुद्राक्षों को पहचाना कैसे जाता है कि कौन सा 2 मुखी है, कौन सा 3 मुखी है, कौन सा 4 मुखी। तो आज आपको रुद्राक्ष पहचानने का तरीका भी मैं आपको बता देता हूँ। देखो, तो ये रुद्राक्ष आपको आपके सामने दिख रहा है। अब आपको इसको ऊपर से देखोगे तो ये एक इसमें होल होता है। अब इसके पास में आप देखोगे इसके अंदर से धारियाँ निकल रही है। तो ये जो रेखा है आपको ये धारियाँ गिननी है। तो ये कुल कितनी धारी है? 1 2 3 4 5। तो ये हो गया 5 मुखी रुद्राक्ष। इसी प्रकार से एक रुद्राक्ष आएगा जिसमें केवल और केवल चार, चार धारियाँ निकली हुई होंगी, वो 4 मुखी रुद्राक्ष कहलाएगा। 3 मुखी में 3 धारियाँ होंगी, 7 मुखी में 7 धारियाँ होंगी, 6 मुखी में 6 धारियाँ होंगी, 9 मुखी में 9 धारियाँ और 14 मुखी जो रुद्राक्ष होगा उसमें इस प्रकार से 14 धारियाँ निकली हुई होंगी। इस प्रकार से उसमें 14 धारियाँ निकली होंगी और आपको पहचान लेना है कि ये 14 मुखी रुद्राक्ष है। तो अब, अब, अब आपको इस प्रकार से 9 रुद्राक्ष ले लेने हैं, 4 मुखी रुद्राक्ष, इसके साथ ही 5 मुखी रुद्राक्ष और 6 मुखी रुद्राक्ष। 4 मुखी रुद्राक्ष 3, 5 मुखी रुद्राक्ष 3, 6 मुखी रुद्राक्ष 3। अब आपको एक लाल धागा लेना है, उस लाल धागे में इन सभी रुद्राक्षों को आपको लगाना है। अब क्या करना है आपको, सबसे पहले एक 4 मुखी रुद्राक्ष लेना है और इस 4 मुखी रुद्राक्ष के बाद में सवा गांठ लगानी है। अब ये सवा गांठ कैसे लगाते हैं ये कोई नहीं जानता, मैं आपको समझाऊंगा, हो सकता है आप कहीं और देख लो तो आप सोचो कि मैंने गलत बताया। तो इससे बेटर है आपके शहर में, आपके नगर में जो भी व्यक्ति मोतियों की माला बनाता हो या फिर मोतियों के हार बनाता हो, आप उनके पास जाइए, उनसे बोलिए, वो आपको सवा गांठ लगा के दे देंगे। तो 4 मुखी रुद्राक्ष के बाद में आपको लगानी है एक लगवानी उससे एक सवा गांठ, फिर पांच मुखी रुद्राक्ष, फिर एक सवा गांठ, फिर छह मुखी रुद्राक्ष, फिर एक सवा गांठ। इसी प्रकार से फिर चार मुखी रुद्राक्ष एक सवा गांठ, फिर चार मुखी रुद्राक्ष, फिर एक सवा गांठ, फिर चार मुखी पांच मुखी रुद्राक्ष एक सवा गांठ, फिर छह मुखी रुद्राक्ष, फिर एक सवा गांठ। इस प्रकार से एक एक रुद्राक्ष आपको लेना है। पहला चार मुखी, फिर पांच मुखी, फिर छह मुखी, फिर से चार मुखी, पांच मुखी, छह मुखी, फिर से चार मुखी, पांच मुखी, छह मुखी। इस प्रकार से तीन तीन की जोड़ियाँ बनानी है आपको और तीन तीन की जोड़ियाँ बनाकर नौ रुद्राक्षों की ये माला तैयार कर लेनी है। जैसे ही ये माला तैयार हो जाए नौ रुद्राक्षों की, लाल धागे में आपको ये माला तैयार करनी है या फिर किसी से तैयार करा लेनी है। इस प्रकार से जब ये माला तैयार हो जाएगी तो आपको इस माला को लेके जाना है भगवान शंकर के मंदिर में। अब ये उपाय आप कर कब सकते हो? तो इस सावन में अमावस्या के दिन, पूर्णिमा के दिन, त्रयोदशी तिथि के दिन, चतुर्दशी चतुर् चतुर्दशी तिथि के दिन, प्रदोष के दिन, शिवरात्रि के दिन और अष्टमी तिथि के दिन इस उपाय को, इस रुद्राक्ष चक्र को बना सकते हो। शिव मंदिर में जाकर इन तिथियों में से किसी भी दिन शिव मंदिर में उस माला को शिव जी को पहना देनी है। पहनाने के बाद में इस रुद्राक्ष माला को जब आप शिव जी को पहना दोगे तो शिव जी के शिवलिंग पे सात बार जल समर्पित करना है एक ही कलश से, पांच बार दूध समर्पित करना है और दो बार घृत यानी कि गाय का घी आपको समर्पित कर देना है। इस प्रकार से दो बार गाय का घी, सात बार जल और पांच बार दूध समर्पित करने के बाद में इस माला को आपको शिवलिंग पे से उठाकर ले आना है और अपने गले में धारण कर लेना है। इसके बाद में आपका कोई कार्य नहीं जो कि अधूरा हो रह जाए, हर कार्य पूरा ही होगा। तो ये रुद्राक्ष माला आपको इन तिथियों को बना लेनी है। अब है गुरुजी ने जो बताया रुद्राक्ष को सिद्ध करने वाला उपाय। रुद्राक्ष को घर बैठे ही आप शक्तिशाली कैसे बना सकते हो? तो आपके पास में जो भी रुद्राक्ष है, इस रुद्राक्ष को आपको सिद्ध करना है, यानी कि अपने घर पे ही बलवान बनाना है। ये रुद्राक्ष जो सिद्ध करोगे आप, ये भी जो मैंने अभी तिथियां बताई, अष्टमी, प्रदोष, त्रयोदशी, चतुर्दशी, शिवरात्रि, अमावस्या और पूर्णिमा, किसी भी एक तिथि के दिन अपने ही घर में क्या करना है, आपको एक कटोरी में रुद्राक्ष रखना है। रुद्राक्ष रखने के बाद में सात बार इस रुद्राक्ष पर आपको जल समर्पित करना है। जल समर्पित करने के बाद पांच बार आपको इस पर दूध समर्पित करना है। दूध समर्पित करने के बाद में दो बार गाय का घृत समर्पित करना है। दो बार गाय का घृत समर्पित करो और इसके बाद में गाय का घृत समर्पित करने के बाद में या तो आपके पास में धूप बत्ती हो तो धूप बत्ती, नहीं तो गूगल हो तो गूगल, जो भी हो धूप बत्ती या गूगल से इस रुद्राक्ष की आरती उतार लो। आरती उतारोगे उसके बाद में ये रुद्राक्ष सर्वश्रेष्ठ रुद्राक्ष की श्रेणी में आ जाएगा और फिर इस रुद्राक्ष को आप धारण कर लो। जैसे आप गले में धारण करोगे, ऐसा कोई कार्य नहीं जो आपका पूर्ण रह जाए, अपूर्ण रह जाए, या ऐसा कोई मनोकामना नहीं जो आपकी अपूर्ण रह जाए, वह पूर्ण होकर ही रहेगी। तो ये थे रुद्राक्ष को सिद्ध करने वाले उपाय, रजस्वला धर्म से संबंधित किसी भी समस्या का। अब इस वीडियो को समाप्त करने से पहले हम आपको बताने वाले हैं अंतिम उपाय। अंतिम उपाय जो कि है एकादशी के दिन किया जाने वाला उपाय, आपकी कोई भी मनोकामना क्यों ना हो, कोई भी मनोकामना जो पूर्ण नहीं हो रही हो तो आपको एक श्रीफल लेना है। क्या लेना है? श्रीफल। श्रीफल जिसको हम नारियल कहते हैं, जिसमें जटाएँ होती है ढेर सारी, जिसको छीला जाता है और बदारा जाता है, उसके बाद में वो श्रीफल लेना है और इस श्रीफल पे भगवान हरि हर महादेव के नाम से सात बार मूली का धागा लपेटना है। कितनी बार? सात बार, और वो भी शिव मंदिर में सात बार मूली का धागा लपेटकर भगवान शंकर को ये नारियल स्पर्श कराकर समर्पित कर देना है। स्पर्श कराकर वहीं शिव जी के सम्मुख में रख देना है। समर्पित करने का मतलब है स्पर्श कराकर शिव जी के सम्मुख में रख देना। ऐसा नहीं आप शिवलिंग के ऊपर छोड़ दो, ऐसा कतई मत करना, आपकी मनोकामना पूर्ण नहीं होगी। केवल और केवल आपको इस श्रीफल को स्पर्श कराकर शिव जी के सम्मुख में रख देना है। आपकी कोई भी अधूरी मनोकामना क्यों ना हो, वह हरिहर महादेव के नाम से सात बार आपको हरिहर महादेव का नाम लेना है, पूर्ण अवश्य ही होगी। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।